जाएं दोस्तों मायनुचकुमार आप सभी का एग्रिवनुचकी ऑनलाइन प्लेयर फाम पर सौगत करता हूं आज का हमारा जो टॉपिक होने वाला है वो है पसु अहार गड़ना के उपर जैसा कि आप लोगों को पता है कि आपका जो पसपालन है उसमें जो है आपका एक पर परिकार से अच्छी परीके से पता होगा कि यह कितने नंबर का होता तो आपका एच्छे नंबर में पूछा जाता है और बहुत ही इंपॉर्टेंट होता यह प्रशन क्यूंकि आपको भी पता है जब नुमेरिकल अले प्रशन आते हैं वहां पर अगर आप सही कर लेते तो आपको पूरे में से पूरे नंबर मिलने के चांसे रहते हैं वहीं पर अगर आप ठेरटे नंबर में मिलेंगे मिलेंगे ही नहीं अगर तरीके से distance करेंगे पूरा करेंगे ठीक है आप ध्यान पूरा सब कुछ समझ दे जाना इसके मैंने और भी summarize कर रहा है ताकि आपको और अथी तरीके से समझ में आए कुछ data होगा वह याद करना होगा आपको कि कब क्या करते कितना रासन कब देते हैं तो थोड़ा आपको करना है नोट इन दसन्स आपको नोट कर लेना है अपनी कॉपी पर और यहां पर जो है इसे अच्छी द्रीके से पढ़ लेना तो तीन बार ताकि आपको याद हो जाए तो यहां पर आपको देखने को मिला होगा मैंने यहां पर अवे ले लिया है और प्रती भैस और गया आप से पूछेगा तो इन्हीं दो में से किसी एक का पूछेगा तो यहीं पर एक होता है ट्रम पसू जो आपका भार होता है पसू का उसकी आधार पर हम देते हैं ठीक है तो कितना देते हैं ठीक है इसके हसाब से हमारा सुक्स जो है आपका कितना दिया जाता है ड्राइमे है याद कर पाएं जैसे मैंने सिक्वेंस किया है इसी प्रकार से पूरा करते हुए जैसे रहें तो हुए कि सरीर भार इसका सो किलो होता है तो सो किलो पर हम avanzание थे थे ुःयनिक लिए तो पर देते हैं कितना एसका बहार है तो हम्से कितना देंगे टीर्स किलो को क्या देंगे ड्राइ मैंटर देंगे यानि कि इसमें हमें आधा किलो कम कर लेते हैं घ्ले को यहीं आपको यहां रकना है कि 100 किलो पर हम कितना देंगे है तीन के बाइस है देख बड़ी होती है मोटी होती है किसके है तो इसको हम तीन जीवननिर्वाह दाना होता है एक दूदद उत्पालन के लिए होता है जीवन निरवाह इंदा जीसे कि अपना देली काम करते हो कोई ठीक है तो उसके लिए कुछ ना कुछ तुम खाने को होता है याने कि कुछ आपको एनर्जी के लिए चाहिए तो जिसके उपर तुम निर्भर हो उससे आपका जीवन यापन चलना है जीवित रहने के लिए जो खाना मिले है वही हमारा जीवन निर्वा है ठीक है मलूब कि हमें जीवित रहना है उसके लिए हम जो खाते हैं तो वही हम जो खाएंगे जो भोजन करेंगे वही हमारे का है हमारे लिए हो जाएगा वही हमारे लिए जीवन निर्वा हो जाएगा है सिर्फ जीवन को चलाते रहने के लिए हमने क्या करना है जीवन निर्वा दाना दिया जाता है तो यह कैसे होता है इसको बात करें तो हम इसमें डारेक्ट ऐसा रखते हैं कि जीवन निर्वा हम सभी को देते हैं जिसे कि हमारी भैस अगर है तो उसको डेड़ केजी देते हैं और वहीं पर गाय है तो गाय को हम एक केजी में ही काम चला देते हैं तो भाइस देखो देखो यहां पर समय आपको भाइस का ही ज्यादा मिलेगा गाय का पेच्छा कम होगा ठीक है भाइस के पेच्छा गाय का कम होगा हमेशा ठीक है यह आपको थोड़ा मैंड में सेट अप क फ्रति-50 kg संब्सक् milliards सब्सक्राइस देंगे ताकि दूद उतपादन के लिए जीवन तो अलग द है रह很多 गिए हम चला सके लेकिन हमें दूद ज्यादा लेना है उससे ज्यादा लेना है तो हम दःाना भी बढ़ा देंगे नहां किस ह 아니면 कि एक ज्यादा दो देंगे तो उसको एक तो कि दूद्धारू पसूं कर रही है तो गाय के तीन केजी पर चुब गाये के तीन केजी दूद्धे देगी है तब उसको एक किलो दाना इस्टरा देंगे तो उनको एक केजी क्या देंगे दाना देते हैं कीतना 1 केजी दाना इश्टरा देते हैं ताकि वह दुग दुदूत पादन अच्छी तरीके से कर पाएं ठीक है दूग-दुदूत पादन उनका बना रहे और आगे बढ़ता रहे वहीं पर अगर बात करें भूड विकास या भूड विकास या जब जब दोको भूड विकास इंदा सेंस होता है जैसे कि जब गाय और भाय जो है गाविल होती है ठीक जो भूड विकास उसके अंदर हो रहा होता है उसको उसकी मरमत के लिए यानि उसकी जो कंडिशन है उसकी जो सेहत है वो अच्छी बनी रहे समय रहो नब उसकी सेहत अच्छी तरीकी से बनी रहे तो हम क्या करते उसको का इसको हुँआ हैं Stroh इसको ने करते हैं उसको आईरन गुंपिशा में खिला झाते हैं क्यूं कि उसका विकास अच्छा हो सके उसी प्रकार से इसमें लिएब करना है तो बताएगा किस के आप से करना है तो यह क्या हो जाएगा कितना यह आपको याद रखना होगा अगर भूड़ विकास हो रहा है भैस है तो डेढ़ के जी इस तरह देगे वहीं पर अगर बात करें गाय में तो गाय में आपका EKG बढ़ा देंगे बूर्ड विकास पर तो ये जीवन निर्वा का सेम होता है ये आपको ध्यान रखना है जीवन निर्वा का सेम होता है अगर बूर्ड विकास है जो जीवन निर्वा में दे रहे थे उसी का उतना ओर दे देंगे आपको कोरेलेर करके याद करना है बहुत आसानी से आप याद कर लोगे से इस table को बस आपको अगर ये table याद हो गई न तो आपका 6 नमर्मालों पक्के हैं बस ये आपको table याद होनी चाहिए पस इसी टेबल से आपका पूरा कारी होने वाला है थीक है यह यहाँ पर देखिए अब इसमें दो-तीन प्रण और आपको याद रखने होंगे जैसे कि भूसे में सुख्सक पर्दार कितने परसित्था होता है यानि जो भूसा होता है यानि की चीज है मनलू यहांनिक क्या पाय जाता है ठीक है इसी मतलब होता है हरे चारे में उपलब्द हो तो जीवन निर्वान ही देते आप देखो यह आपको आसानी से ध्यानक ने बहुत important point है यह जब बरसीम बरसीम उपलब्द हो बताएगा है बरसीम उपलब्द है तो हम उसको जीवन निरवाह नहीं देते हैं उपलब्द कपसे होगी उपलब्द कुपसे होती तो नौंबर से आप कर सकते हो फरवरी के सानी से, अगर मंत दे आपको ठीक है अब उसमें आपको दिमागा लगाना होगी हाँ उसमें बरसीम मिलती है या नहीं मिलती है तो आपको जहां नौंबर से फरवरी के बीचे में अगर कोई मंत दिया रहा है नौंबर भी दे रहा है या फरवरी दे रहा है या कोई दे रहा तो आप उसमें बरसीम से यहन backlide ego कि यह आपको समझना होगा सो नेस्ट आपको दाने में सुष्बरादध कितना होता तो इसमें भी आपका 90% दाने में भी सुष्ब्रताद होता है यह यह पूरा एक चैप्टर है थोड़ा सा हलका सा जो है आपको इसे समझना होगा कि क्या क्या इसमें आपको याद रखना है अगर आप यह याद कर लेते हैं तो आगे के क्वेश्चन आपको सॉल्व करना बहुत ही आसान हो जाएगा क्यों मैं आपको इसी प्रकार से ही बताऊंगा अब इसमें याद करना है ही कि आप लोग को पताईए जी वन ने वा भूल भीकास अगर पूछेगा तो दोनों सेम होंगे ठीक है दोनों बढ़ा देंगे दुख दुख पादम के की लोग को याद कर ले ना है बस ऐसे ही आपको याद कर ले ना है तो अब चलते हैं कोशन की और अब रहें हमारा जी प्रस्वी सब्स्थ भैस कहhovene सोती है या हिव याद राख आगा बढ़ोष्य है की वेस्ट नसल की रहे सब्सक्राइइन्वा जिए के लिए सनबह कԵय कि साड़े बारा लीटरें में आ चुका रही है हुगा क्या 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 में हमें पता हो चुका है हमें उसका भार पता हो चुका है सितंबर माह पता चल चुका है अब सितंबर माह जब पता चल चुका है तो इससे आपको क्या आडिया लग रहा है कि हमारी जो बरसीम तो इस समय उपलब्द होगी नहीं हरे चारे में ठीक है यानि कि हमारा जीवन निर्वा जो हमारा दाना थ और भाइस को में देना ही पड़ेगा डेड़ के जी ठीक है यह आपको समझ में आ रहा होगा ठीक है प्रते दिन दूद भी कितना दे रही भैस तो साड़े बारा लिटर दे रही यानि कि दूद उपादन कर रही है तो इसको हम दाना दूद उपादन का भी देंगे यह साथ कैसी आप को कौशन बढ़ते ही आ जाने मफिन की सबसे पहले हैं परदाध की मातरा निकालेंगे writing कि सबसे पहले तो हमें सुप्स्प्रणार महत्रा निकालने के लिए आपको पहले हम बता चुके हैं कि कितना देते हैं 100 algo पर 100 kg पर भाय सगर है 100 कजी क्या होता है कि 100 bo2 टिस स harvest शरीश एक ऐसे आपको लिखना तरी शरीर भार है सरीर भार पर कोगर द इतना दीता है इतना द्ता है का 6 स्किलाफ में 7 किलो पर हम सौ केसी ही पर वंटीन किलो देते हैं तो नीचे इसके तो हमारा निकला कर आज़ेका एक किलो कर सहीर भार होगा तो हम कितना सुस्क्पढाद देंगे इतना देंगे इतना हम ड्राइ कि यानि कि च्छेंटल की बाइस होती है जानते हो यह जो भैस होगी तो यह क्या होगी यानि कि हम यहांपर लिखेंगे वन सकते हैं इसे और कैसे भी कर सकते हैं यहां पर समझ जादा लग लग जाएक है लेकिन आपको मैं समझा दे रहा हुँ कि 1kg है 1kg का पहले सरीर पर हमें कितना देना होगा दाना थो में एक के जी का हमें पता चल गया कि इतना दैना होगा तो कोईसी को मल्टि पलाइ ख्याइं देख्वेन के CAS?" हमें पता है कि यह जो सेब है, यह दो रूपे में 4 मिलते तो हमें क्या करेंगे चार इंटो दो याने कि हम चार से चाहिए तो हमें क्या करेंगे आट रुपे के हो जाएंगे दो रुपे में एक से भंका पताएंगे मिलता है तो चार से में चाहिए तो मल्टिपले करेंगे ना तो वही तो कर रहा हूँ कि 0 से Seo X जाएंगे चछत्रिक 19ION different 1900 UK से Alors अथारा 21s highlight这ich 2100 विका थिकर भार अपिखर तो इतना अबहरा आ जाएगा थिकर इतना हमारा क्या जाएगा कि द्रैवीड आजेगा यह हमारा पहला चीज निकल चुका यह चीज ठीक है कि इतना हम सुष्क परदार सा देने वाले हैं एक दिन में दूसरा क्या निकालेंगे पॉइंट हमारा बनेगा दाना दाने की मात्रा इद्ध रवनेगा अब जब दाने की मात्रा है दो परकार से आपको हमने पहले बता दिया एक जो जीवन निर्वा होता है घे टे इसमें पहले देंगगे क्या पहले हम देंगेिसमें जीवन निर्वाँ हmi जीवन निर्वाँ आसनं अब क्ला को कितना देते हैं ऐसको देढ़के जीवन इरवाँ उसके के बाद दुग्ध उत्पादन के लिए दिया जाता है तो दुग्ध उत्पादन के लिए दिया जाता है उत्पादन दुग्ध उत्पादन के लिए हम क्या देते हैं कितना अधिक देते हैं तो इसके लिए हम एक केजी देते हैं किस पर दुग्ध उत्पादन के लिए धाई केजी पर धाई केजी दूद पर गाय के भाइस के धाई केजी दूद पर हम देते हैं एक केजी दाना कितना एक केजी दाना इस्तरा देते हैं धाई केजी पर हम देते हैं एक केजी धाई केजी पर हमें एक केजी देना होता है तो हम एक केजी दूद पर कितना देंगे एक एकी से एको पत्षीश हो जाएगा तो मार्व समय जाएगा पांच केजी घुया आप दूद पर जो है दाना निकल के आ जाएगा तो हम 5 किलो दाना इधार से इस्टरा दे देंगे स्वी तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि हमारा कुल दाना कितना होगा कुल दाना हमारा कितना निकलेगा कितना कुल दाना अब बात करेंगे जीवन निर्वा प्लस दूग्ध पादन दाना दूग्ध पर दाना जो है दूध पादन के लिए जो दाना दे जा रहा उसको इसको दोनों को प्लस करेंगे तो यानि कि हमारा 1.5 प्लस 5 तो हमारा कितना आजएगा 8.6.5 6.5 kg यानि कि हमें इतना दाना देना है कितना 6.5 दाना देना होगा इतना दाना हमें देना ही देना होगा यह में आ चुका इसका अंसर यह अब चलते हैं इसके आगे का इस्टेप क्या होगा आपका तो अब चलते हैं आगे के स्टेप पर आगे के स्टेप आपका बनेगा अब दुखो हमने दाना निकाल लिया है सुस्कपरदार निकाल लिया है ठीक है आप गया गरें दाने में सु हमने जो देना है उसको घटा देंगे क्योंकि यह भी तो जब हमें यह हिडन रूप में मिल लए ना जैसे कि हमारे पास यूरिया होती है डियाइपी होती है डियाइपी में जो होती है दो परकार केतर तो पाए जाते हैं यानिक उसमें फासफोरस भी होती है और सब्छक लगेगा दो आप क्या कि इंगे आप क्या करेंगे हां दाने में तीसरा स्टेप बनेगा दाने में में सुस्क-परदार्थ तो इसका पर्दार्थ की मात्रा अब हमें निकालेंगे यह तिक है इतना अब वह निकालना है अब इसको कैसे निकाले होगे देखो हमें थे आपको पहले बता दिया कि दाने में इसमें क्या होता लोलता कि 100 kg, 100 kg दाने पर , में 100 kg मिलता है तो डाने में ड्राइग मेटर कितना होता है, तो हमें 1 kg में में कितना मिले गुड केजी है वहागosa यहां पर सौप सो आ जाएगा से सकते हैं 2019 मिलना लेगogen contrat केजी दाने में में अन्दय में ड्र केजिकी Online मिला ना कितना है topics 5 तो मिस्से खुड कर देंगी मोड़ा करेंगे न क्योंकि एक हमें पता चल लगा एक की वैलू तो इतने ही हम पता कर लेंगे तो हम कर सकते हैं डाल किया 9 आपोन 10 इंटू 6.5 यह हमारा हो जाएगा अब इसमें और क्या गर सकते हैं इसको हटा आएंगे हम प्सकरल को यहां से हटा देंगे इस पॉइंट को अब हम यहां से भठां देंगे और इसको यहां पर बढ़ा देंगे अब इसको हम काटेंगे पांच तेरा पच्छे 65 पांदुनी 10 ऐसे कड़ेगा तेरा नवईया 117 हो जाएगा कितना 117 हो जाएगा और नीचे कितना आपका हो जाएगा तू किंटू 10 आपका यह ही तो आएगा अब इसको और काटो किस से कड़ेगा यह इससे कड़ना चाहओ तो यह अपका कर जाएगा दू पच्छे 10 दू पच्छे 10 कर जाएगा आपको यहाँ पर आप कुलियर दिख रहा होगा दू पच्छे 10 कईरी गयवन दूवट सोला, दूवट सोला हो जाएगा, जब दूवट सोला आ चुका है, दूवट सोला वो एक बचे का पंचे, ऐसे आ जाएगा यहाँ पर देस्मल, आप दस्ते भाग दोगे, तो आपका यह देस्मल जो आगे आ जाएगा, यानि कि हमारा जो इसका आंसर बन जाएगा, आन्सर्ट यहां मैं लिख रहा हूँ मैं आपका भाल हूआ है यह किसनाहमे मिलने वाला है किया दाने से सुक्सक पडाथ तो ये दाने का में जो इदाने के सासाऊत तो अब इसका हम घटा देंगे जो में हमारा सटा धुर्यमेंटर था उससे ठील थे ढगी चलते ये आब यहाँ पर आपको लिखना होगा ऐसे करके ठीक है अब लिखो गए सेज अब क्या लिखो गए सेज कि सेज सुसक अब को दिख रहा है न एक मिनिट कि सेज सुसक परदार्थ अब सेज कितना बचेगा जो हमारा पहले का ड्राइव मेटर था यानि घ्री कि यह पहले आया था या पिर या से घ्री आज ऑ फास्ट ड्राइव मेटर माइनस दाने वाला ड्री मेंटर माइनस मीनस दान्य की से मिलने वाले मुलने वाला मिलने इसको घठा ओगे तो आपका अंसर कितना देगाnar सेज vaigनोत की जा यह एद टो सब और 4-11 इसका अंसर आपका बनेगा कितना बन जाएगा तो इसको मगटाएंगे तो हमारा आजाएगा बारा पॉइंट वन फाइब आजाएगा इतना हमारा जो है ड्राइमेटर जो है अब देने को बचेगा क्योंकि इतना जो है की जाती है कि सितंबर मां है उस सितंबर में जो हम क्या करेंगे आधा जो देते हैं आधा जो ड्राय मेंटर है वो हरे चारे के रूप में देंगे हमेशा आधा हरे चारे के रूप में और यह होगा हरे चारे के रूप में इसमें हरे चारे के रूप में यही दो मैतड़ होते ह इतना दाने से मिल चुका है हमारे बचा कितना इतना बचा है हमें देना कितना था सबसे पहले ठारा देना था इतना मैंने जो दाने से मैं दे चुका हूं तो मेरे पास इतना बचा अब इसको कैसे देना है एक तो भूसे से दे सकते हैं दूसरा हरेचारे के माध्यम से दे सकत हम देंगे इसमें क्या करेंगे अब इसको हम अधा-धा अलग-अलग कर लेंगे ठीक है अब इसको हम अलग-अलग कर लेंगे यानि कि हम 1.25 जो केजी है इसको हम 2 से भाग कर देंगे जब 2 से भाग करोगे तो क्या आ जाएगा आपका दू छंगी बारा पॉइंड दूसती चौदा दूसती चौदा आ जाएगा आपका यहाँ पर ठीक है उसके आगे नहीं जानेंगे यहीं इतने तक हम सौल्व करेंगे इससे आगे नहीं जाएंगे ठीक है मलब कि दो अंका तक जाओगे तो फिर ज्यादा कॉम्पलिकेटर बन सब्सक्राइब अब करेंगे खाला पूसे की मातरा आप पहले बता चुक्त हम भीच्ण्डडड मेल मिलता है घो इतना हमें जो ड्राय मेटर मिलता है वह 90 kg मिलता है कितना 90 kgm भूसे में में प्राप्त होता है अब क्या गरेंगे मैं कि यहां पर हमें find out क्या करना है हमें पता क्या है हमें तो ड्राइब मैंटर पता है ना तो हमें एक केजी ड्राइब मैंटर की वैल्यू पता करनी होगी समझ रहा हूं कि मुझे जो है पता क्या है ड्राइब मैंटर पता है तो हमें सबसे पहले इसमें find out क्या करना होगा कि एक एक केजी ड्राइब मैंटर कितने भूसे से मिलेगा एक केजी तब हम तो इसका निकाल पाएंगे छे पूंट से विंगे तो हमारा आजाएगा इतना अब जब हमारे प्यास इतना आ चुका है के लिए हमें इतना बराबर हंड्रेड इा पोन 19 इंटू 6.7 भूसा यह हमारा आएगा भूसा ठीक है यह हमारा क्या आएगा भूसा आजाएगा अब इज्ि एक कितना आएगा हमारा इसको जब करोगे यह जिरो बढ़ेगा इस इस से कट देगा अब इसको इसको आपको भाग देना है प्वूइंट पॉय्ट बचेग पंच नोप ते 45 नोपटे 45 कर दें थे हाँ पूरा पूरा 95 करुछ कर देते हैं भीड़े connects हुमारा हूं कहा है क्या है कि इतना वह सार देना को देना होगा अब दूसरी आगे चलते हरे चारे की मात्रा करना होगा इसी प्रकार से अब इसकी पता करना होगा हरे चारे की मात्रा परता करना होगा हरे चारे की तो अब पता करते हैं हरे चारे की मात्रा हरे चारे की मात्रा इससे कहा है एक दिन का मिल लाए हरे चारे की मात्रा अब हरा च प्रदाद में 30 kg मिलता है यह आपको पहले में बता चुका हूं तो इसलिए अभ हमें 1 kg 1 kg ॥ 1 kg ड्रामेटर हमें कहां से मिलेगा तो 100 यी रा चारा हमें करना के इतना करें सिस्ट यडटे ड्रा इंट्र के जी राजे इसा उसे द्राजी और सासे रिउनखते है क्यों ब्ता क्योंत्स लोगा है इसी ड्रामिर क्यों न佐व मिलेगा 8 तो हमारा यह कितने मिलेगा 130 इंटू 6.88 kg हरा चारा अब इसको हम सॉल्व करेंगे अब इसको पॉइंट हटाने के लिए नीचे जीरो बढ़ा लेते हैं जीरो आ जाएगा इससे हमारा जीरो कट जाएगा यह जीरो इससे काट देगा तो तीन दूनी छे हो जाएगा इसको तीन दूनी छे हो जाएगा और तीन दूनी फिर छे आ जाएगा तीन दूनी छे और तीन दूनी छे ठीक है तीन दूनी छे हो जाएगा फिर बचेगा आपका दो तिछंग ठारा तिछंग ठारा तिछंग ठारा यही आपका रिपीट हो जाएगा इतने केजी हमारा आए जा आप हमारा पूरा सवाल हो चुका है कि अध्यान रखिए हमारा पूरा सवाल हो चुका है अब इसको उत्तर कैसे लिखते हैं इसको नोड कर लेना है कितना कर सकते हैं ⋈ आप यहान पर नूट कर लिए खनीज गिंसे कि आपको इसमें धोड़ा आपको अलग कलिए क्या होगा करद सकते हो शौटे-छौटे कर सकते Вот कि और नमक की बात करें नमक कितना बल्टी दोगे या पांच बल्टी ये कभी कभी भी मतलिक ना ठीक है आवश्यक्ता असक्ता अनुसार इसमें यही लिखा जाता है पानी में ठीक है यह आपको ध्यान रखना है इसमें यह नहीं कि दस बेल की पांच बेल की ऐसे करके लिख देना यह आपको ध्यान रखना है तो यह आपको इस तरह जो ही चीज़े याद रखनी है यह जब बसु अहार गड़ना करना तो यह आपक हों भूसा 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 बराबर क्या होगा भूसा लिको क्या हो लिखोंगय कितना हमारा निकाल 1095 Wow 11.5 ke g विर्पॉइंध रहे देना यह चरी कर देते हैं grading सिर्फ आपको बर्सीम को ध्यान रखना है बर्सीम जब होगी तो जीवन निर्वान है देते बस तो चरी कितनी हुए चाहिए बाइस पॉइंट सिक्सिक्स कही चाहिए ठीक है अब यहां पर अगर हराचारा भी लिखना जो लिख सकते हो इसलिए चरी यहां पर लिख देना कोई गलत नहीं ह अब बात करें खनीज लवड कितना कर देंगे खनीज लवड मैंने पहले बता दिया खनीज कर सकते हो अब बद करें पानी कि पानी के लिए आप कहसकते हो पानी आसकता अंशाल आवाशकता नुसाल आसकता-नुसाल ठीक है जितनी आसकता उतना ही पानी देना चाहिए ठीक है यह से करके इसमें लिख सकते हो तो यह है पूरा फार्मेट है आपको कवेश्जन सॉल्व करने का तरीका है इसी format में आपको पूरा question solve करना है दो तीन बार वीडियो यह देख लेना अगर ना समझ मैं एक बार में I hope मैं ने तो एक ही कोशिस की आपको एक ही बार में समझा दूं लेकिन फिर भी अगर नहीं समझ में आया तो आप लोग इसको दो बारा कोशिस करिएगा समझने की आपक एक ही question की multiple times जो आपको practice करनी है ताकि आपको question गलत हो ही नहीं सकता है ठीक है होगा ही नहीं अगर आप दो तीन बार उसको practice कर लेते हो तो यह आपको ध्यान रखना है इसको practice कर लेना है यह आपके person होते हैं परसू से related जिसमें की हम परसू आहार की गढ़ना करते हैं इतना है भी आपका लोग है पूरा आपका question solve हो जाएगा कोई problem आने वाली नहीं है इसी प्रकार से आपको solve करना है जैसे कि आपको बतायते है अभी गाविन गाये वाला थोड़ा कि अगर वह पसू बोलेगा मैंने बोल दिया है गलती से जब examiner आप से बोलेगा ठीक है जब examiner आ कि यह मलब भूड विकास भी हो रहा है या फिर गाय जो है गावी नहीं या भाइस गावी नहीं तब जाके आपको यह वाला भी करना है वरना एड़ नहीं करना है ठीक है बाकि बर्सीम वाला मैंने आपको बता ही दिया है कि जब available होगी तो जीवन नहीं देंगे पस यही इसलिए मैं इसको राट में रात में सूट कर रहा हूं तो आप लोग भी इसे सिद्दत से देखिएगा मैंने आप लेगो के लिए मेहनत कर दी है आप आपको मेहनत करनी है इससे कुछ सीखना है मैंने तो अपनी तरफ से मेहनत कर दी है आप लोग के लिए बना कर पूरी वीडियो लिख कर पर आपको समझा दिया हूं अब इसे अपलोड भी करूंगा अभी राती में ठीक है ताकि आपको रात में क्या होता है दाटा जो है फ्री मिल जाता है इसल बिए रूल लेणा यह आपको छे नंबर नहीं आपके पैडिकल में भी पूछय जाते है परस्थन इसे जब पैडिकल में आएगा तो प्रेटिकल के आपके अथे नंबर माल लोगए और छे नंबर आ आपके बोड में आ तब 12 नंबर यहां से बन जैते है तो यह नुमयरि नेक्स्ट वीडियों तुम्तले जाहिन जाभारत